Hello students, welcome back to online classes. आज मैं आपके लिए चैप्टर नंबर टेन लेकर आई हूँ Organs of Government, जिसमें हम पढ़ेंगे कि हमारी जो पूरी गवर्नमेंट अच्छी तरह से वर्क करती है तो उसके लिए कौन-कौन से ऑर्गन्स क्या-क्या काम करते हैं और किस हिसाब से वो लोग वर्क करते हैं, तब जाके ये गवर्नमेंट पूरे यूनिफॉर्म में ये वर्क कर सकती है। उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए साइंस के रिलेटेड, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ह्यूमन बॉडी में कौन से फाइव मेन ऑर्गन्स हैं। ओके, चलते हैं हमारे चैप्टर की ओर। तो हमारे जो Organs of Government है वो तीन ऑर्गन्स है। पहला है Legislature, दूसरा है Executive और तीसरा है Judiciary. तो ये जो ऑर्गन है तीन मेन, Legislature, Executive और Judiciary, वो क्या काम करते हैं? Legislature जो है वो लॉ को फ्रेम करता है, लॉ बनाता है। जब जो Executive है वो जो Legislature ने लॉ बनाया है उसे इम्प्लीमेंट करता है, और Judiciary ये जो लॉज बनाए गए हैं और जो इम्प्लीमेंट किए गए हैं उस सारे लॉ को वो मतलब प्रोटेक्ट करता है। अगर कोई पर्सन उसे वायलेट करता है तो उसे फिर पनिशमेंट दी जाती है। तो ये उनके मेन वर्क है। अब Legislature, Executive और Judiciary ये तीनों साथ मिलकर ही वर्क कर सकते हैं। अगर इसमें से कोई भी एक ने ऐसा बोल दिया कि भाई हम काम नहीं करने वाले, तो हमारी पूरी गवर्नमेंट जो है वो वर्क अच्छी तरह से नहीं कर पाएगी। जैसे कि अगर हमारे ह्यूमन बॉडी में कोई भी ऑर्गन ख़राब हो गया तो फिर बॉडी में कुछ ना कुछ डिफेक्ट आ जाएगी और अच्छी तरह से बॉडी वर्क नहीं कर पाती। सेम वे अगर ये तीनों ऑर्गन जो है गवर्नमेंट के वो साथ में मिलकर काम ना करे तो गवर्नमेंट अच्छी तरह से वर्क नहीं कर पाएगी। और ये जो तीनों ऑर्गन्स है उन तीनों को अलग-अलग वर्क दिया गया है और ये तीनों सुप्रीम नहीं है। अगर तीनों साथ में मिलके कर कर वर्क करते हैं तभी जाके अच्छी तरह से वर्क होगा। तो इन्होंने क्या किया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कि भाई Legislature जो है वो कोई भी लॉ बना सकता है, उतना ही राइट उसे दिया गया। Executive को क्या राइट दिया गया है कि भाई उसने जो Legislature ने बनाया है सारे लॉ उसे आप इम्प्लीमेंट कीजिए, और Judiciary जो है इन दोनों को प्रोटेक्ट करती है। अब हमारे जो ऑर्गन्स है वो दो टाइप के व-, मतलब वर्क करते हैं दो लेवल पर, एक है सेंट्रल लेवल पर और दूसरा है स्टेट लेवल पर। तो Legislature जो है वो सेंट्रल लेवल पर और स्टेट लेवल पर किस हिसाब से उसे डिवाइड किया गया है देखते हैं। सेंट्रल लेवल पर है हमारी पार्लियामेंट, जिसमें प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, राज्यसभा और लोकसभा है। जबकि स्टेट लेवल पर जो है हमारे Legislature वो लेजिस्लेटिव असेंबली है, उसे भी दो पार्ट है, लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल।
ठीक है, पूरा एक काम करता है, एक ले, एक ऑर्गन के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन मैं पहले दे देती हूँ, बाकी की डिटेल इन्फॉर्मेशन बाद में देती हूँ बाकी के ऑर्गन की। तो सेंट्रल लेवल पर हमने देखा कि भाई पार्लियामेंट है जिसमें प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, राज्यसभा है और लोकसभा है। जबकि स्टेट लेवल पर क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसमें लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल, तो मतलब इसके भी दो पार्ट हो गए। अब देखते हैं कि यूनिकैमरल और बाइकैमरल का एक कॉन्सेप्ट है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो एक ही हाउस वाला है वो पार्लियामेंट, वो हो गया यूनिकैमरल, और जिसमें दो हाउस है वो हो गया बाइकैमरल। तो दो हाउस का मतलब क्या है कि भाई हमारे पार्लियामेंट में क्या है, अपर हाउस और लोअर हाउस। राज्यसभा जो है वो अपर हाउस है, जबकि लोअर हाउस, लोअर हाउस जो है वो क्या है, लोकसभा। सेम वे वैसे ही स्टेट में भी ऐसा होगा, ठीक है। तो उसमें क्या है कि पहली सबसे ऊपर वाली जो है यानी कि अपर हाउस वो है हमारी असेंबली, और लोअर हाउस जो है वो है हमारी काउंसिल। बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जिसमें लेजिस्लेटिव असेंबली ही है, बट बिहार, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र जहाँ पर लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। तो ये पूरा इंफॉर्मेशन हो गया हमारे Legislature के बारे में। आगे बढ़ते हैं हमारा सेकेंड जो ऑर्गन है यानी कि Executive, उसमें तो सेंट्रल लेवल पर है Executive में प्रेसिडेंट, उसी के उसके साथ है प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट मिनिस्टर्स। कैबिनेट मिनिस्टर्स के साथ उनके जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है वो पूरी इंक्लूड होती है Executive में। स्टेट लेवल पर है सबसे ऊपर होद्दे पर है गवर्नर, उसके बाद है चीफ मिनिस्टर और उसी के साथ साथ उनके कैबिनेट और एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम। तो ये सारे जो लोग हैं, ये सारे पर्सन, वो क्या करेंगे कि भाई Legislature में जो सारे लॉ बने हैं वो ये लोग इम्प्लीमेंट करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं थर्ड ऑर्गन की तरफ यानी कि हमारी Judiciary. तो सेंट्रल लेवल पर है सुप्रीम कोर्ट और स्टेट लेवल पर है हाई कोर्ट, और उसके अलावा जो लोअर लेवल पर है सबऑर्डिनेट कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स और स्पेशल कोर्ट्स। अगर ये तीनों ऑर्गन साथ में मिलकर वर्क करते हैं तब जाके हमारी पूरी सिस्टम अच्छी तरह से चलती है। इसीलिए हमारा जो और ये गवर्नमेंट है उसे इस तीन टाइप में डिवाइड किया गया है ताकि कोई भी जो ऑर्गन है वो ऐसा ना समझ ले कि भाई वो सुप्रीम है और उनकी मर्ज़ी के हिसाब से वर्क ना करे। तो उनके ऊपर कंट्रोल रखने के लिए ऐसा बनाया गया है कि भाई तीनों अगर साथ में मिलकर वर्क करेंगे तभी कोई वर्क कंप्लीट होगा। अगर सपोज जो हमारे Legislature ने अगर कोई लॉ बनाए बट उन्हें एग्जीक्यूटिव्स ने इम्प्लीमेंट ही नहीं किया तो फिर वो लॉ कोई काम के नहीं रहेंगे। अगर हमारे Legislature ने जो लॉ बनाए Executive ने वो इम्प्लीमेंट भी कर दिए, पर अगर Judiciary ही नहीं है तो जो लॉ बना है वो फॉलो करने वाले कोई नहीं है और ना ही उसे कोई पनिशमेंट मिलने वाली है, तो फिर वो दोनों कोई काम के नहीं रह गए।
तो इसी तरह से ये तीनों ऑर्गन्स जो है वो साथ में मिलकर वर्क करते हैं। हमारे नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि भाई लोकसभा और राज्यसभा के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन और बाकी के जो ऑर्गन्स है एग्जीक्यूटिव्स में कौन कौन से पर्सन है उसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then bye.